हेलो फ्रेंड, नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस YouTube channel Priyesh medicine knowledge tips में, जहां आप पाते हैं दवाइयों तथा हेल्थ संबंधित संपूर्ण जानकारी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Dolowin Plus tablet के बारे में। जानेंगे Dolowin Plus tablet की कंपोजिशन क्या है, इसकी प्राइस क्या है, इसकी side effect क्या है, इसकी benifit क्या है और इसे हम किस किस मरीज को दे सकते हैं, सब कुछ बात करने वाले हैं हम इस वीडियो में। तो अगर आप वीडियो में पहली बार आए हैं तो वीडियो कर दे लाइक, चैनल को कर दे सब्सक्राइब, ताकि मैं जब भी मेडिसिन से रिलेटेड कोई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन के द्वारा आप तक पहुंच सके। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Dolowin Plus के बारे में। अगर बात करें हम Dolowin Plus के कंपोजिशन के बारे में तो इसमें दो ड्रग्स होता है, जिसमें से पहली मेडिसिन जो होती है वो होती है Aceclofenac तथा दूसरी मेडिसिन जो होती है वो होती है Paracetamol. अगर हम बात करें इसमें Aceclofenac की तो वो होता है हंड्रेड एम जी में तथा Paracetamol की बात करें तो वो होता है three twenty five M G में। इस प्रकार से ये दो कंपोजिशनों से मिलकर ये दवा बना होता है। अगर बात करें हम इसकी प्राइस की तो इसकी एक स्ट्रिप में दस टेबलेट होती है और इस दस गोलियों की अगर हम बात करें प्राइस की तो वो लगभग होता है सतहत्तर रुपये, मतलब एक सात रुपये में आपको एक गोली किसी भी मेडिकल या केमिस्ट शॉप पे बहुत ही ईजिली मिल जाएगी। चलिए अब बात करते हैं हम इसकी कंपनी के, तो इसको माइक्रो लैब द्वारा बनाया जाता है। चलिए अब बात करते हैं हम Dolowin Plus की यूजेज के बारे में। अगर हम बात करें Dolowin Plus यूजेज के बारे में तो इसका मुख्य उपयोग होता है किसी भी प्रकार से यदि आपके शरीर में बुखार हो गया है, बुखार के साथ दर्द हो रहा है, तो उस दर्द और बुखार को ठीक करने के लिए हम इस टैबलेट का प्रयोग करते हैं। चलिए अब बात करते हैं हम किन किन कंडीशनों में और किन किन दर्द में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। अगर बात करें हम इसके दर्द के बारे में तो यदि आपको आर्थ्रो आर्थराइटिस है तो उस कंडीशन में हम इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। यदि आपको गठिया का दिक्कत है, गठियाबाद है, तो उस कंडीशन में भी हम इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। अगर बात करें हम इसके अगले यूज के बारे में तो यदि आपके सिर में बहुत ज़्यादा दर्द है तो उस दर्द को ख़त्म करने के लिए भी हम इस टैबलेट का प्रयोग करते हैं। अगर बात करें हम इसके अगले उपयोग के बारे में तो यदि आपके बॉडी में कहीं भी दर्द हो रहा है, चाहे बैक पेन हो, चाहे कलाइयों में दर्द है, घुटनों में दर्द हो, तो उन सभी दर्द को ठीक करने के लिए हम इस Dolowin Plus tablet का प्रयोग करते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा अगर बात करें हम इसके प्रयोग का तो यदि आपका बुखार हुआ है, लंबे समय से बुखार हो रहा है, आपका बुखार छोड़ नहीं रहा है, Paracetamol tablet ले रहे हैं, आपका बुखार छोड़ नहीं रहा है, तो उस कंडीशन में हम इस Aceclofenac पैरा, Paracetamol कंपोजिशन का टैबलेट जो Dolowin Plus है उसके साथ antibiotic tablet का प्रयोग करेंगे तो जो हमारी बुखार की समस्या है और दर्द की समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी। यदि आपके हाथों और पैरों तथा जोड़ों में कहीं भी दर्द हो रहा है तो उस दर्द को ख़त्म करने के लिए भी हम इस टैबलेट का प्रयोग करते हैं। यदि किसी को एक्सीडेंट हो गया है, एक्सीडेंट होने के बाद उसको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है तो उस पेन को ख़त्म करने के लिए भी हम इस टैबलेट का प्रयोग करते हैं। मतलब इस टैबलेट का प्रयोग यदि आपके बॉडी में कहीं भी दर्द हो रहा है, तेज़ दर्द हो रहा है, तो तेज़ दर्द को ख़त्म करने के लिए हम इस टैबलेट का प्रयोग करते हैं। चलिए अब जान लेते हैं हम इस दवा को लेने के सही तरीका के बारे में। अगर बात करें हम इस टैबलेट को लेने के सही तरीका के बारे में तो यदि आपका उम्र 12 साल से ऊपर है तो आप इसको बीडी एक गोली सुबह, एक गोली शाम को खाना खाने के बाद से ले सकते हैं, लेकिन कंडीशन के अनुसार इसे तीन टाइम भी लिया जा सकता है यदि आपको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है तो। चलिए अब बात करते हैं हम इसके कुछ side effect के बारे में। अगर बात करें हम इसके कुछ side effect के बारे में तो ये दवा लेने के बाद से यदि किसी पेशेंट को बहुत ज़्यादा उल्टी हो रही है या पेट में दर्द हो रहा है या सीने में जलन हो रही है तो ऐसे पेशेंट को ये दवा नहीं लेना है और ये दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद ही आप इस दवा का प्रयोग करें। तो यही था Dolowin plus tablet के बारे में संपूर्ण जानकारी। वीडियो में दो ही जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो कर दे लाइक, चैनल को कर दे सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.